हाय फ्रेंड्स, आप सभी का आपके अपने YouTube channel upscinfo24 में स्वागत है। तो दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और खुश होंगे। फ्रेंड्स, ये जो वीडियो है PGT नागरिक शास्त्र का भाग 208 है। तो अगर आप TGT, PGT, LT grade, GIC और असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। दोस्तों, आज का वीडियो 21 नंबर से शुरू हो रहा है और इसमें व्याख्या भी देखने को मिलेगा। तो स्टार्ट करते हैं आज का पहला नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन है, लोक युद्ध की संकल्पना विकसित करने का श्रेय जाता है। पीपुल्स वार की संकल्पना विकसित करने का श्रेय किसे जाता है, ये बताना है। ऑप्शन ए लेनिन को, ऑप्शन बी है रूसो को, ऑप्शन सी है ग्रामसी को और ऑप्शन डी है माओ त्से तुंग को। तो 21 का आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? डी सही हो जाएगा, माओ त्से तुंग को जाता है। लोक युद्ध की संकल्पना विकसित करने का श्रेय किसे जाता है? तो आंसर हो जाएगा माओ त्से तुंग। माओ त्से तुंग को लोक युद्ध की संकल्पना को विकसित करने का श्रेय जाता है, ये याद रखेंगे। व्याख्या देख लीजिए। लोक युद्ध की संकल्पना विकसित करने का श्रेय माओ त्से तुंग को जाता है। उनके अनुसार साम्यवाद की स्थापना हेतु सामान्य प्राणियों की पूंजीपति तत्वों के विरुद्ध व्यापक संघर्ष करना अभिष्ट होगा। इनका मानना था कि साम्यवाद की स्थापना हेतु सामान्य प्राणियों को पूंजीपति तत्वों के विरुद्ध, जो पूंजीपति लोग हैं उनके विरुद्ध व्यापक संघर्ष करना अभिष्ट होगा, अच्छा होगा। तो इन्होंने कहीं ना कहीं लोक युद्ध की संकल्पना को विकसित किया था। किसने किया था? तो माओ त्से तुंग ने किया था, पीपुल्स वार। आगे चलते हैं, 22 नंबर देखते हैं। जर्मनी बेंथम के अनुसार प्राकृतिक ने मनुष्य को दो शक्तिशाली स्वामियों के नियंत्रण में रखा है, जिनके नाम है। जर्मनी जो बेंथम है उनके अनुसार प्रकृति ने मनुष्य को जो दो शक्तिशाली स्वामियों के नियंत्रण में रखा है, अब उनका नाम आपको बताना है। ऑप्शन ए है सुख और शांति, ऑप्शन बी है सुख और समृद्धि, ऑप्शन सी है सुख और श्रेय, ऑप्शन डी है सुख और दुख। तो आंसर क्या हो जाएगा? सुख और दुख हो जाएगा। फ्रेंड्स, जर्मनी बेंथम के अनुसार जो प्राकृतिक है उसने मनुष्य को दो शक्तिशाली स्वामियों के नियंत्रण में रखा है। वह शक्तिशाली जो स्वामी है वह है सुख और दुख। आगे देखिए, इसका व्याख्या देख लीजिए। जर्मनी बेंथम के अनुसार प्राकृतिक ने मनुष्य को दो शक्तिशाली स्वामियों के नियंत्रण में रखा है, जिनके नाम सुख और दुख है। आगे चलते हैं, 23 नंबर क्वेश्चन देखते हैं।
संसदात्मक शासन प्रणाली में वैधानिक संप्रभु कौन होता है? संसदात्मक शासन प्रणाली में वैधानिक संप्रभु कौन होता है? वैधानिक संप्रभु बताना है कौन होता है। ऑप्शन ए है राष्ट्रपति, ऑप्शन बी है संसद, ऑप्शन सी है प्रधानमंत्री, ऑप्शन डी है न्यायपालिका। तो 23 का आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? बी सही हो जाएगा, संसद। जब भी संसदात्मक शासन प्रणाली की बात रही है तो उसमें जो वैधानिक संप्रभु कौन होगा तो वो हो जाएगा संसद। और हमारे यहाँ जो संसद का निर्माण होता है दोस्तों उसमें कौन कौन सम्मिलित होता है? हमारे यहाँ संसद में राष्ट्रपति होते हैं, राष्ट्रपति, और इसके बाद राष्ट्रपति, लोकसभा अध्यक्ष, सॉरी लोकसभा अध्यक्ष नहीं, लोकसभा, और इसके बाद राज्यसभा, राज्यसभा, ठीक है, लोकसभा और राज्यसभा और राष्ट्रपति क्या होते हैं? संसद जो बनता है इन तीनों से मिलकर संसद का निर्माण होता है। ये मुख्य अंग है, संसद के तीन अंग है। तो राष्ट्रपति है दोस्तों, राष्ट्रपति का कार्यकाल होता है 5 वर्ष। लोकसभा का जो भी कार्यकाल होता है इसका भी 5 वर्ष होता है, इसका 6 होता है। जो राज्यसभा है वो अस्थायी सदन है, इसका विघटन नहीं होता है। प्रत्येक व्यक्ति 2 साल के बाद क्या होता है वो होते रहते हैं, चेंज होते रहते हैं, तो ये याद रखिएगा। आगे चलते हैं, व्याख्या देख लीजिए इसका। संसदात्मक शासन प्रणाली के अंतर्गत वैधानिक संप्रभु संसद होता है। संसदात्मक शासन प्रणाली की महत्वपूर्ण विशेषताएं हैं। कार्यपालिका का अस्तित्व संसद के समर्थन पर निर्भर करता है। संसद संघ की सर्वोच्च विधायिका का नाम है। भारतीय संसद के 3 अंग हैं। पहला है राष्ट्रपति, राज्यसभा और लोकसभा। यद्यपि राष्ट्रपति संसद के किसी सदन का सदस्य नहीं होता है, किंतु वह संसद का एक अभिन्न अंग है। आगे चलते हैं। विधि के शासन की आधुनिक संकल्पना को विकसित करने का श्रेय दिया जाता है। विधि के शासन की आधुनिक संकल्पना को निरूपित करने का श्रेय किसे दिया जाता है, ये बताना है। ऑप्शन ए है अरस्तु को, ऑप्शन बी है मॉन्टेस्क्यू को, ऑप्शन सी है एवी डाइसी को, ऑप्शन डी है हेरोल्ड लास्की को। तो 24 का जो आंसर हो जाएगा दोस्तों वह सी सही हो जाएगा, एवी डाइसी को। विधि के शासन की आधुनिक संकल्पना को विकसित करने का श्रेय किसे दिया जाता है, तो आंसर हो जाएगा एवी डाइसी को। व्याख्या देखते हैं, इसका व्याख्या देख लेते हैं। विधि के शासन की आधुनिक संकल्पना का उदय ब्रिटेन में हुआ। विधि के आधुनिक संकल्पना का श्रेय डाइसी को है, डाइसी को जाता है या डाइसी को है। आगे देखते हैं 25 नंबर क्वेश्चन।
जितनी प्रभु समताएं होती हैं उतने ही राज्य होते हैं। जितनी प्रभु समताएं होती हैं उतने ही राज्य होते हैं। यह विचार किस लेखक का है? ऑप्शन ए है गैटिल का, ऑप्शन बी है डाइसी का, ऑप्शन सी है गार्नर का, ऑप्शन डी है मैकाइबर का। तो आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों 25 का? 25 का आंसर आपका डी के साथ जाता है, मैकाइबर का। दोस्तों बाहर से कुछ आवाज़ें आ रही हैं, वो थोड़ा सा आप लोगों को दिक्कत महसूस कर रही होगी, हमें भी दिक्कत हो रहा है तो उसके लिए सॉरी। व्याख्या देख लेते हैं फ्रेंड्स इसका। बहुलवादी विचारक संप्रभुता के उद्देश्य अद्वैतवादी एवं एकलवादी सिद्धांतों की आलोचना करते हैं। बहुलवादी विचारक जो हैं वो संप्रभुता के अद्वैतवादी या एकल तत्ववादी सिद्धांतों की आलोचना करते हैं। बहुलवादियों के अनुसार राज्य भी अन्य समुदायों की तरह एक समुदाय है। बहुलवादियों का मानना है कि जो राज्य है वो अन्य समुदायों की तरह ही एक क्या है, राज्य है। और प्रभुसत्ता सभी समुदायों की विशेषता होती है। जो प्रभु सत्ता होती है या संप्रभुता होती है वो सभी समुदायों की एक प्रमुख विशेषता है। जो प्रमुख बहुलवादी विचारकों में लास्की, गियर्स्क, मैटलैंड, क्रैब और मैकाइबर हैं। जो प्रमुख बहुलवादी विचारकों में है वो कौन कौन है? लास्की है, गियर्क हैं और मेंटलैंड और क्रैब एवं मैकाइबर हैं। तो इनको आप नोट कर लीजिएगा, बहुलवादी विचारक कौन कौन है, क्वेश्चन पूछा जाता है। आगे चलते हैं दोस्तों। व्यक्ति अपने ऊपर अपने शरीर मस्तिष्क पर संप्रभु है, यह कथन किसका है? व्यक्ति अपने ऊपर अपने शरीर व मस्तिष्क पर संप्रभु है, यह कथन किसका है? ऑप्शन ए है ग्रीन का, ऑप्शन बी है लास्की का, ऑप्शन सी है रूसो का, ऑप्शन डी है जेएस मिल का। तो आंसर क्या हो जाएगा 26 का दोस्तों? डी सही हो जाएगा, जेएस मिल का एक कथन है। जेएस मिल का कथन है कि जो व्यक्ति है अपने ऊपर अपने शरीर व मस्तिष्क पर क्या होता है, संप्रभु होता है। ऑप्शन डी सही है। आगे देखते हैं, इसकी व्याख्या देख लेते हैं। जेएस मिल के अनुसार मानव समाज की उन्नति और प्रगति के लिए प्रत्येक व्यक्ति को विचार एवं अभिव्यक्ति की पूर्ण स्वतंत्रता दी जानी चाहिए। जेएस मिल के अनुसार मानव समाज की उन्नति और प्रगति के लिए प्रत्येक व्यक्ति को विचार एवं अभिव्यक्ति की पूर्ण स्वतंत्रता दी जानी चाहिए। मिल ने स्वतंत्रता संबंधी विचार अपनी पुस्तक ऑन लिबर्टी में दिया है। जो मिल महोदय हैं उन्होंने स्वतंत्रता संबंधी जो विचार दिया है वो किस पुस्तक में दिया है? तो अपने पुस्तक ऑन लिबर्टी में दिया है। मिल का मानना था कि व्यक्ति अपने ऊपर अपने शरीर व मस्तिष्क पर क्या है, संप्रभु है। आगे चलते हैं, 27 नंबर क्वेश्चन है।
अधिकार संबंधी सबसे पुराना सिद्धांत क्या है? अधिकार संबंधी सबसे पुराना सिद्धांत क्या है? ऑप्शन ए है नैतिक, ऑप्शन बी है प्राकृतिक, ऑप्शन सी है ऐतिहासिक, ऑप्शन डी है कानूनी। तो आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? बी सही हो जाएगा, प्राकृतिक अधिकार है। अधिकार संबंधी सबसे पुराना सिद्धांत कौन सा है? तो प्राकृतिक सिद्धांत है। व्याख्या देख लीजिए इसका। अधिकार का सबसे पुराना सिद्धांत प्राकृतिक सिद्धांतों का सिद्धांत है, जिसके प्रवर्तक लॉक को माना जाता है। लॉक ने तीन प्रकार के प्राकृतिक अधिकार बताए हैं: संपत्ति का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, जीवन का अधिकार। आगे चलते हैं, 28 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राज्यसभा विशेष बहुमत द्वारा राज्य सूची के किसी विषय पर संसद को कानून बनाने के लिए अधिकृत कर सकती है? ऑप्शन ए है अनुच्छेद 247, ऑप्शन बी है अनुच्छेद 248, ऑप्शन सी है अनुच्छेद 249, ऑप्शन डी है अनुच्छेद 250। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों सी, अनुच्छेद 249। व्याख्या देखिए। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 249 के अंतर्गत राज्यसभा उपस्थित एवं मत देने वाले सदस्यों के 2/3 बहुमत द्वारा प्रस्ताव पारित कर देते हैं तो अमुक विषय पर कानून बनाने का अधिकार संसद को प्राप्त हो जाता है। कह रहा है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 249 के अंतर्गत राज्यसभा उपस्थित एवं मत देने वाले सदस्यों के 2/3 बहुमत द्वारा प्रस्ताव पारित कर दे तो कोई भी विषय, अमुक का मतलब कोई विषय पर कानून बनाने का अधिकार संसद को प्राप्त हो जाता है। संसद में सभी आ जाएंगे, इसको याद रखिएगा। निम्न में कौन लोकतंत्र को स्वीकृति पागलपन कहता है? ऑप्शन ए है ल्यूक्यूडोविकी, ऑप्शन बी है मार्क्स, ऑप्शन सी है टेलीरैंड, ऑप्शन डी है प्रोंचा। तो आंसर क्या हो जाएगा 29 का दोस्तों? 29 का सी आंसर सही हो जाता है, टेलीरैंड। तो निम्न में से कौन लोकतंत्र को स्वीकृति पागलपन कहता है? तो ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, टेलीरैंड। व्याख्या देख लीजिए इसका थोड़ा सा। टेलीरैंड ने लोकतंत्र की आलोचना करते हुए उसे स्वीकृति पागलपन की संज्ञा दी है। स्वीकृति पागलपन की संज्ञा किसने दी है? तो टेलीरैंड ने दी है, इसको याद रखिएगा। आगे चलते हैं, 30 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से किस विचारक ने मृत्युदंड का विरोध किया था? निम्न में से किस विचारक ने मृत्युदंड का विरोध किया है? ऑप्शन ए है मिल, ऑप्शन बी है ग्रीन, ऑप्शन सी है बेंथम, ऑप्शन डी है लॉक। तो 30 का आंसर जो हो जाएगा दोस्तों बी सही हो जाएगा, ग्रीन ने मृत्युदंड का विरोध किया है। व्याख्या देख लीजिए।
TH green का मानना है कि दंड का उद्देश्य सुधारात्मक होना चाहिए, मतलब दंड ऐसा होना चाहिए जिससे कि लोगों में सुधार हो सके, प्रतिक्रियात्मक नहीं होना चाहिए कि किसी के प्रक्रिया स्वरूप ऐसा दंड दे कि वो मर जाए, उसमें कोई सुधार ही ना, ऐसा ना दिया जाए। इसी आधार पर उन्होंने मृत्यु दंड का विरोध किया है। तो फ्रेंड्स ये थे आपके 10 क्वेश्चन व्याख्या सहित। अगर आप पूरा वीडियो देखेंगे तो उसमें आपको कई क्वेश्चन मिल जाएंगे व्याख्या में। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसी लगी हो, वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें दोस्त। लाइक करने में आप थोड़ा भी ये ना सोचे कि लाइक करने से कुछ इनको प्रॉफिट होगा। दोस्तों एक सपोर्ट होता है, हौसला अफजाई होता है, मोटिवेट होते हैं। तो आप मोटिवेट करते रहिए, हम वीडियो बनाते रहेंगे। तो दोस्तों आप लोग अपने पढ़ाई पर ध्यान दीजिए, मन लगा कर पढ़िए। बहुत से एग्जाम होने वाले हैं। झारखंड जो PGT है, झारखंड का जो परीक्षा का मतलब वो फार्म भरा जा रहा है, उसको आप भर दीजिए। एलिजिबल हैं, सभी लोग भर सकते हैं, हर स्टेट के भर सकते हैं। तो आप लोग उसको ज़रूर भरिए और अपने आप को जी जान से परीक्षा में लगा दीजिए। तो दोस्तों धन्यवाद, जुड़े रहिए और खूब मन लगाकर पढ़िए। नमस्कार साथी।